हम धर्मी होने और आत्मिक होने के बीच के अंतर पर अपना अध्यन जारी रखेंगे विशेश रूप से हम मृत्त काम के विशे को देखेंगे नया नियम गलातियों पाच उन्निस में शरीर के कामों के बारे में बात करता है और हम सभी उन कामों से परिचित हैं अनेतिक्ता, जगडा, इर्शा, क्रोथ का प्रकोप, जादू, टोना और ऐसी बहुत सी बाते जिनका उन वचनों में उल्ले किया गया है हम समझते हैं कि एक सच्चा मसी एक आत्मिक व्यक्ती के रूप में कभी इन पापों में लिप्त नहीं हो सकता इन्हें पाप के रूप में जाना जाता है ये कार्य इतने सफस्ट रूप से पाप में हैं कि एक विश्वासी के लिए अपने विवेक में गहराई से दोशी हुए बिना उनमें से किसी भी का अभ्यास करना कटीन होगा इसलिए वे हमें बटकाने के अर्थ में खतरनाक नहीं है निश्चे वे दूस्ट है लेकिन एक अच्छी बात यह है कि जब हम इन में से किसी में गिरते हैं तो हमें इसका आभास हो जाता है क्योंकि हमारा विवेक हमें तुरंद बता देता है यहां तक कि एक सांसारिक अपरिवर्तित वेक्ती का विवेक उसे अनेक्तिक्ता और इस तरह की बातों के बारे में बताएगा लेकिन मृत काम अधिक कपट पूर्न होते हैं नया नियम भी मृत कामों के बारे में बात करता है अधरान के लिए इबरानियो च्छे एक यह कहता है कि हमें मरे वे कामों से मन्फिराना चाहिए अब पुराने नियम में मृत कामों जैसी कोई बात नहीं है आपके पास या तो अच्छे काम है या बुरे काम है केवल अच्छाई और बुराई होती है परंतु नए नियम में हमारे पास अच्छे काम, बुरे काम और मुर्ट काम है अच्छे काम वे काम है जो परमेश्वर को प्रसंद करते हैं बुरे काम वे काम है जिनका उले गलातियों पाच 19 से 21 में किया गया है मृत काम क्या है? मृत काम वे काम होते हैं जो बाहर से तो अच्छे लगते हैं लेकिन जो किसी ब्रस्ट उद्दे से उत्पन होते हैं या गलत कारणों से किये जाते हैं इसलिए वे परमेश्वर के द्रिष्टी में महले वस्तर के समान है यह उस्वेक्ति के समान है जो कोड से भरा हुआ है और अपने कोडी हाथ से आपको खाने के लिए प्रतम श्रेनी का सेव देता है क्या आप इसे लेकर खाएंगे सेव अच्छा हो सकता है लेकिन उस वेक्ति के हाथ में कुछ रोग के किटानों से दूशित होता है यह उसी तरह है जब हम परमेश्वर को अच्छी बाते अरपन करते हैं लेकिन गलत मकसद से दूशित होते हैं यह एक प्रातना हो सकती है यह एक मसी सबा में स्तुती गित गाना हो सकता है और इनके पीछे आपका उद्देश अपने लिए सम्मान प्राप्त करना हो सकता है फिर यह क्या है एक अच्छा काम या बुरा काम या एक मृत काम है इसे समझना हमारे लिए जरूरी है श्वासियों के बीच यह अच्छी तरसे जाना जाता है कि एशु का लहू हमें सब पापों से शुद्द करता है पहला यहन्ना एक साथ लेकिन जो इतना प्रसिद्द नहीं है वह इबराणियों नव चौदा में है और वहां कहा गया है कि मसी के लहू को हमें मरे वे कामों से भी शुद्द करने देना चाहिए इससे पहले कि हम जीवित परमेश्वर की सेवा करें तो मसी का लहू हमें किस से शुद्द करता है के बल पाप ही नहीं इसे हमें मरे वे कामों से भी शुद्द करना चाहिए और इसलिए अमारे लिए यह बहुत बहुत महत्वपून है कि हमें इस बात की सपस्च समझ होनी चाहिए कि मृत काम क्या है आए कुछ प्रकार के कामों को देखे जिने हम मृत काम कह सकते हैं सबसे पहले मृत काम वे काम है जो बिना किसी आनंद के किये जाते हैं इसरे शब्दों में यह मजबूरी या आवशक्ता या सजा के डर से किये गए काम है या ऐसे ही कुछ और काम आप जानते हैं कि आप में से कुछ कैसे अपने बेटे को अपना हमवक करने के लिए कहते हैं जब वो मैदान में खेलना चाता है आप उसे सजा का डर दिखा कर अंदर आने के लिए मजबूर करते हैं कि अगर वो नहीं सुनता है तो उसे बेंच से दंडित किया जाएगा फिर वो अपने टेबल पर क्रोधी चेहरे के साथ बैढ़ जाता है और अपना हमवक करता है वो इसे खुशी से नहीं कर रहा है लेकिन फिर भी व कर रहा है or बॉक करना अची बात है लेकिन फिर ये मजबूरी में किया जाता है ये उसी तरह है जैसे बहुत से लोग अपना डश्मान से देते हैं ये इसे खुशी-खुशी नहीं करते वे ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें किसी पादरी ने कहा है कि अगर वे ऐसा नहीं करते हैं तो उन्हें सजा दी जाएगी कि उन्हें उनके घर में कोई बिमारी हो जाएगी और फिर उन्हें अस्पताल में डॉक्टर को पैसे देने होंगे अगर वे ऐसा नहीं करते हैं आपको लगता है कि परमेश्वर इन सभी मनोवग्यानिक तक्निकों में रूची रखते हैं, जिसके दौरा लोगों को अपना पैसा देने के लिए मजबूर किया जाता है, हम इससे दूर रहें। बाइबल दान देने के विशे में कहती है, दूसरा कुरिंटियो 9 साथ में कि परमेश्वर हर से देने वालों से प्रेम रखता है, हर बात में परमेश्वर प्रफुलता चाता है, बाइबल कहती है कि यह एक बहुत प्रसिद्ध नहीं है, यह एक बाइबल देने के विशे में कि परमेश्वर उनसे मिलता है, जो धार्मिक्ता के काम करने से आनन्दित होते हैं, ना कि केवल उनसे जो धार्मिक्ता करते हैं, पर उनसे जो प्रेम में धार्मिक्ता करते हैं, मैं आपको एक पद दिखाता हूँ, व्यवस्ता विवरन 28, उसका 47 से 48, जहां परमेश्वर इस्रेलियों को बता रहा था कि उन्हें क्यों दंड दिया जा रहा है, या भविश्य में उन्हें दंड क्यों दिया जाएगा, मुसा उनसे कर रहा था, क्योंकि तुमने यहवा की सेवा, उस सब वस्तों की बहुतायत पर जो परमेश्वर ने तुमें दी है, प्रसनता और आनंद के मन से नहीं की, व्यवस्ता विरुण 28-48, इस कारण तुम अपने शत्रों की सेवा करोगे, परमेश्वर ने इस्रेलियों को उनके इतिहास में अलग-अलग समय पर दाज बनने के लिए क्यों भेजा, यह इसलिया है क्योंकि उन्होंने आनंद के साथ परमेश्वर की सेवा नहीं की, परमेश्वर का राज्य केवल धार्मिक्ता नहीं है, रोमियो 14-17 यह आयत इसे बहुत-बहुत स्पस्ट करती है, इस परमेश्वर के राज्य में पवित्र आत्मा में शान्ती और आनंद के साथ धार्मिक्ता भी शामिल है, दूसरे शब्दों में यदि आप पवित्र आत्मा के आनंद के बिना सिर्फ धार्मिक्ता करते हैं, तो आप वास्तों में परमेश्वर के राज्य में सेवा नहीं कर रहे हैं आप केवल कमजोर वैध्धानिक अवशक्ता को पूरा कर रहे हैं और इसलिए आप धर्मी हो सकते हैं लेकिन आत्मिक नहीं एक आत्मिक मनुष्य वह मनुष्य है जिसने मरेवे कामों को देखा है और उन मरेवे कामों के लिए अपना मन फिराया है और उसे मसी के लहु के द्वारा अपने रिदे को मरेवे कामों से शुद्द किया है किवल वे ही हैं जो परमेश्वर के रिदे में आनन्द और प्रसनता ला सकते हैं जो कुछ भी करते हैं उसे आनन्द के साथ प्रसन्न मन से करते हैं दश्मान देने की इस बात को ले जिसका मैंने अभी पहले उलेक किया था यह पुरानी वाच्चा के आदीन एक आदेश था वास्तव में पुरानी वाच्चा में आपको अपने दश्मान्स के अतरिक अन्य भेट और बलिदान देने पड़ते थे अंदर आप अपनी आय का लगबग 15 प्रतिशत या उससे अधिक परमेश्वर को दे देते थे लेकिन यह देखना दिल्चस है कि येश्यू ने कभी इसकी आग्या नहीं दी केवल एक बार उसने कभी इसका उलेक किया मती तेविस में किया जब उसने फरिस्यों से बात की थी वह समय था जब लोग अभी भी विवस्ता के आदीन थे और उसने कहा तुम्हे ये दश्मांस करना चाहिए था पर उन्त अन्य बातों की अपेक्षा नहीं करने चाहिए थी अन्य था ये वह आग्या नहीं थी जो इश्यू ने उन लोगों को दी थी जो नहीं वाचा के आधीन आ गए थे इसलिए प्रेरितों के काम दो के बाद आप कभी भी दश्मांस देने के आग्या नहीं पाते हैं के बाद इसका एक मातर संदर्व इबरानियों के साथ दो में है जहां अबराम के दश्मांस देने और मल्की सिदक को अपना धन देने के बारे में बात करता है नहीं वार्चा में दश्मांस देने की आग्या क्यों नहीं है तो कि पुराने नियम में जो मातरा आपने परमेश्वर को दी वह महत्वपून थी नहीं नियम में आपके देने की गुणवत्ता अधिक महत्वपून है आप कितना देते है यह नहीं लेकिन आप कैसे देते है आप कितना देते हैं और आप कैसे देते हैं इसके बीच का अंतर समझते हैं पुराने नियम में यह प्रश्ट था कि आपने कितना दिया यह आपने 10 प्रतिशत नहीं दिया तो आपने अवग्या की पुराने नियम के अंतिम प्रुष्ट में यह कहा गया है मलाकी 3 दस में तु लू तेरा है तु बंडार में दश्मांस नहीं लाया दश्मांस बितर लेया और देख कि मैं तुझे कैसी आशीज देता हूँ लिकिन एक बार जब आप मालाकी की पुस्तक के साथ समाप कर लेते हैं तो इसका अंत हो जाता है जब आप नहीं वाच्चा में प्रवेश करते हैं तो हम दूसरा कुरंटियो 9 साथ में पढ़ते हैं कि परमेश्व चाता है कि आप आनन से दे फिर इतने सारे लोगों को बिना उनकी इच्छा से अपना दश्मांस देने के लिए मजबूर क्यों किया जा रहा है यह लोगी मसी अगो के कारण है जो उनके दश्मांस को चाते हैं इसने लोग भुकतान करते हैं लेकिन बिना किसी आनन्द के यह सज देना नहीं है यह अनिच्छ है देने में अनिच्छ है धन बटोरने वाले उपदेशक खुश हो सकते हैं पर परमेश्व नहीं परमेश्व प्रसंद नहीं होते क्योंकि धन प्रसंदा पुरुवक नहीं दिया जाता मैं मानता हूं कि दस प्रतिशत देना एक अच्छा अनुशाशन है अगर कोई आदमी कहता है ठीक है अगर मैं खुद को अनुशाशित नहीं करता तो मैं कुछ नहीं दूंगा और 10 प्रतिशत देता है तो यह अच्छा है लेकिन यह मत सोचो कि अगर तुम उस पैसे को अनिच्छा से देते हो तो परमेश्व खुश होंगे मसी प्रचारक अकसर बहुत बड़े देने वाले से प्रेम करते हैं लेकिन परमेश्वर खुशी से देने वालों से प्रेम करते हैं अटमा दे आप देखिये नई वाच्चा का सिद्दान्त यह नहीं है जितना आप दे सकते हैं उतना दे नई वाच्चा का सिद्दान्त है जितना खुशी से दे सकते हो उतना दो और वही रुख जाओ परमेश्वर अब और नहीं चाहता परमेश्वर खुशी से देने वाले लोगों को चाहता है वो ऐसे बच्चे चाहता है जो खुश रहे पेशक बाइबल कहती है परमेश्वर ने आपको जो दिया है उसके अनुपात में दे यदि आप अधिक उदारता से देंगे तो आपको अधिक उदारता से मिलेगा, वो सब सच है लेगिन जब आप परमेश्वर के साथ यह सोच कर व्यपार करते हैं कि यदि आप अधिक देंगे तो आपको अधिक वापस मिलेगा, यह एक मृत काम है आप देखते हैं यहां तक कि आपका परमेश्वर को धन देना भी कुछ ऐसा है जिसके लिए आपको मन फिराना है क्योंकि आपने इसे अनिच्छा से या अनिच्छा से दे दिया है दूसरा कुरिंटियो 9 साथ में यह इतना स्पस्ट है कि अनिच्छा से नहीं देना चाहिए क्या आपने उस पर ध्यान दिया ना कुड़कुडाकर ना किसी मजबूरी में इसका क्या मतलब है किसी को भी किसी को देने के लिए मजबूर नहीं करना चाहिए क्योंकि परमेश्वर खुशी-खुशी देने वालों से प्रेम करते हैं मसी प्रचारक इस शेत्र में परमेश्वर से बहुत अलग है पृत काम का यह एक शेत्र है पृत काम का दूसरा शेत्र है बिना प्रेम के किये गए काम आप जानते हैं कि नव विवाहे जोड़े कि घर में पत्नी कैसे सेवा करती है वो अपने पती के लिए जो कुछ भी करती है वो प्रेम के कारन होता है वो खाना पकाती है कपड़े दोती है और घर को साफ रखती है 20 साल बाद आप उसी घर में जाते हैं पत्नी अब भी खाना बना रही है घर को साफ सुत्रा रख रही है लिकिन यह अब प्रेम से नहीं है इसु ने कहा परमेशों से अपने सारे मन, प्रान और शक्ती से प्रेम रखो यह पहली आग्या है यह आप इसे नहीं रखते हैं तो आपके अन्ने सभी काम बेकार है इसके बारे में सोचे कि प्रभू ने इफिसूस में कलिसया के अगवे से क्या कहा तेरे सब काम व्यर्त हैं क्योंकि तुने अपना पहला प्रेम छोड़ दिया है यह भी सोचे कि यह अन्ना अध्या 21 में प्रभू ने पत्रस से क्या कहा था जब वो पत्रस को तीन बार प्रभू का नकारने के बाद एक बार फिर से पत्रस को अपना प्रेरित होने के लिए नियुक्त कर रहा था प्रभू ने पत्रस से तीन बार क्या पुछा यह विल एक प्रश्ण यह तुम उससे प्रेम करते हो विष्स में कहा, यदि तुम उझसे प्रेम रखते हो, तो मेरी slight करो न कि यदि तुम उझसे डरते हो जो डर से किया जाता है, वो मृत्च काम है जो प्रेम में किया जाता है, वो एक जीवित काम है आप एक अच्छा काम कर सकते है और फिर भी अगर यह न्याय के डर से किया जाता है या इस आशा से किया जाता है कि आपको परमेश्वर से प्रतिफल मिलेगा तो परमेश्वर के लिए इसका कोई मुल्य नहीं है वो चाहता है कि हम उससे प्रेम करे और हमारे प्रेम से आज्या करिता अवश्य आनी चाहिए हमारे प्रेम से सेवा अवश्य आनी चाहिए हमने मृत काम के दो चिन्नों को देखा है और हम अगले अध्यन में मृत काम के कुछ अन्य चिन्नों को देखना जारी रखेंगे झाल झाल